मतुरा उत्तर भारत के विशालतम दक्षिन शैली के सबसे बड़े मंदिर व्रिंदावन के रंगनात मंदिर में शुक्रवार को बैकुंट एकादशी के अवसर पर बैकुंट द्वार खोला गया यहाँ ब्रह्म मुर्त में भगवान रंगनात माता गोदा के साथ निज मंदिर से पालखी में विराजमान होकर वैकुंट द्वार पहुचे जा स्वामी गोवर्दन रंगाचारी जी के निर्देशन में मंदिर के सेवायत पुजारियो द्वारा पाट किया गया करीब आदा घंटे तक होए पाट और अर्चना के बाद भगवान रंगनात और शट कोप स्वामी की सवारी मंदिर प्रांगन में भ्रह्मन करने के बाद पौंडानात मंदिर जी से कहा जाता है कि वह वैकुंट लोक में है विराजमान किया जाता है जहां भक्त वैकुंट द्वार से निकल कर अपने आराध्य के दर्शन करते हैं मंदिर के स्वामी रगुनात जी ने बताया कि 21 दिवसिय वैकुंट उत्सव में 11 वैकुंट एकादशी पर वैकुंट द्वार खोला जाता है या एकादशी वर्ष की सर्वस्त्रेष्ट एकादशियों में से एक मान जाती है मानता है कि वैकुंट एकादशी पर जो भी भग वैकुंट द्वार से निकलता है उसे वैकुंट दाम की प्राप्ति होती है मंदिर के मुख्य कारेकारी अधिकारी अनगा श्री निवासन ने बताया कि अलवार आचारे वैकुंट उत्सव के दोरान अपनी रचित गाथा भगवान को सुनाते हैं वैकुंट एकादशी के दिन दक्षिन के सभी वैश्नव मंदिरों में वैकुंट द्वार ब्रह्म मुर्त में खुलता है इसी परंपरा का निर्वाहन व्रंदावन स्थित्रंगनात मंदिर में किया जाता है बैकुंट दरवज्य के बाहर बिलाजते हैं और भगवान वहां गेट के अंदर खड़े होके भग्तों को तथालवालों को दर्शन देते हैं अब ये दस दिन तक बैकुंट मंदप में निकलेगी भगवान की और इसके बाद जो है फिर भगवान का विवाव उस्थो आगे मकर समतान्ती तक होगा अभी इसके बाद जो है सतकोव स्वामी जी का फिर परमपद उस्थो इसे में दिखाया जाता है भगवान का पाठ होता है अब भगवान यहां भक्तों को दर्शन देंगे इसके बाद यहां अंदर विराज जाएंगे फिर इसके बाद भगवान के अभिसेख की क्यारी फिर भगवान का भोग प्रशाद लगेगा प्रशाद भक्तों को बिच्चित किया जाएगा